तो ऐसे यहाँ पर ये रहा दोस्तों मेरे पास Vivo T one latest smartphone और यहाँ पर ये रहा 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा। आपको इसी स्मार्टफोन की इसी वीडियो में कुछ कैमरा के सेटिंग्स बताऊंगा दोस्तों, बेहतरीन सेटिंग आपको बताऊंगा दोस्तों बेहतरीन शॉट्स के लिए। तो आप है ना दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखना। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक कर देना और आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस करके रख लेना। तो चलिए यहाँ पर कैमरा ऐप ओपन करते हैं, एक एक फीचर आपको मैं एक्सप्लेन करके बताऊंगा। आपको यहाँ पर सबसे पहले मिलता है दोस्तों नाइट मोड। ये नाइट मोड होता है रात में फोटो क्लिक करने के लिए। और इसके अलावा आप यहाँ पर इसमें जूम करना चाहे तो आप कर सकते हैं, एट एक्स तक जूम करना करके आप नाइट मोड में फोटोस ले सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर स्टाइल पर क्लिक करके यहाँ पर कुछ ये आपको इफेक्ट्स मिलते हैं, जो इफेक्ट आपको अच्छा लगे वो इफेक्ट रख कर आप नाइट मोड में फोटो ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर इसकी कैपेसिटी को आप थोड़ा कम ज़्यादा भी करना चाहे कर सकते हैं। इसके अलावा इस थ्री लाइन पर क्लिक करके यहाँ से आप फ्रेमिंग लेंस मतलब इसको ऑन करेंगे, यहाँ पर फ्रेमिंग लेंस करेंगे तो हैशटैग की तरह लेंस दिखेंगे आपको कैमरा ऐप ओपन करने के बाद में। उन लेंस को देखकर आप पता कर सकते हैं अपने फ़ोन को आपने कितना सीधा पकड़ा है बोलकर। इसके अलावा यहाँ पर है काउंट डाउन, यहाँ से आप थ्री एस कर सकते हैं, फाइव एस कर सकते हैं, टेन एस कर सकते हैं। आपने थ्री एस कर लिया तो आप फोटो क्लिक करते वक्त इस तरह से तीन सेकंड्स का टाइम आएगा, उसके बाद में फोटो क्लिक हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पर इसी थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पर फ्रेम दिखता होगा, मतलब ये जो फोटो आप क्लिक कर रहे हैं उसका साइज कैसे आना चाहिए, फुल आना चाहिए या आना चाहिए सिक्सटीन बाय नाइन या आना चाहिए वन बाय वन। यहाँ पर आपको जो साइज़ चाहिए दोस्तों वो साइज़ आप यहाँ पर सेलेक्ट करके रख सकते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट आते हैं यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड। ये पोर्ट्रेट मोड होता है दोस्तों बैकग्राउंड को ब्लर करके फोटो लेने के लिए आपको पोर्ट्रेट मोड में आना होगा, तो आप यहाँ पर जूम वगैरह नहीं कर सकते। इसके अलावा आप स्टाइल पर क्लिक करके यहाँ से कुछ आपको यहाँ पर ये फिल्टर्स मिलते हैं, इफेक्ट्स मिलते हैं, जो इफेक्ट आपको अच्छा लगे उसको रख कर फोटो ले सकते हैं। इसकी कैपेसिटी को आप कम करना चाहे कम कर सकते हैं, ज़्यादा करना चाहे ज़्यादा कर, कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर फिल्टर्स पर आप क्लिक करके यहाँ पर कुछ और भी फिल्टर्स आपको मिलते हैं, यहाँ पर ये भी आप जो अच्छा लगे रख सकते हैं। यहाँ पर लाइट इफेक्ट आपको ये भी मिलते हैं दोस्तों, यहाँ पर जो आपको अच्छा लगे दोस्तों भरपूर आपको फिल्टर्स इफेक्ट्स बहुत सारे मिलते हैं, यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर ब्यूटी है दोस्तों, आप अपने फेस को ब्यूटी करके फ़ोटोज़ ले सकते हैं। यहाँ से ज़्यादा ब्यूटी होना चाहिए तो इसको ज़्यादा कर सकते हैं, कम होना चाहिए तो कम कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों स्किन टोन है, वाइटनिंग है और स्लिमिंग है। यहाँ पर आपको फेस ब्यूटी के रिगार्डिंग यहाँ पर सारे ये सेटिंग्स मिलते हैं। चलिए इसके अलावा यहाँ पर बोके, ये मेन है दोस्तों, बैकग्राउंड को ब्लर करके आप फोटो लेना चाहते हैं तो यह बोके को यहाँ से आप इसकी कैपेसिटी को कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर ब्लर ज़्यादा होना चाहिए तो यहाँ से एपर्चर को ना दोस्तों आप कम कर लेना, इस तरह से कम कर लेना। ज़्यादा और ब्लर कम होना चाहिए तो इसको ज़्यादा कर सकते हैं, एपर्चर को इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इस थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे तो ये तो सारे सेटिंग्स आपको मैंने बता दिया है और यहाँ से एचडीआर को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं बस। चलिए उसके अलावा यहाँ पर आते हैं नेक्स्ट फोटो मोड में। यह है दोस्तों नॉर्मल मोड, फोटो मोड। यहाँ से आप जूम करना चाहे तो आप कर सकते हैं, मैक्सिमम जूम एट एक्स तक जूम कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर भी आपको कुछ फिल्टर्स मिलते हैं, जो फिल्टर आपको अच्छा लगे यहाँ पर रख कर आप फोटोज़ ले सकते हैं। और इसकी कैपेसिटी को आप कम करना चाहे कम कर सकते हैं, ज़्यादा करना चाहे ज़्यादा कर सकते हैं। लाइट इफेक्ट्स भी आपको यहाँ पर मिलते हैं नॉर्मल मोड में। चलिए इसके अलावा आप यहाँ पर इस थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे तो ये तो सेटिंग्स आपको मैं बता चुका हूँ। और यहाँ पर एक इस पर क्लिक करेंगे तो ये दोस्तों सुपर मैक्रो है। ये क्या है आपको मैं बता दूं, अगर आप इसको ऑफ कर लिया तो आप कोई भी चीज़ के सामने लेकर जाएंगे कैमरा को तो वो ब्लर दिखता है दोस्तों। आप यहाँ पर इस मोड को ऑन करके कोई भी चीज़ के सामने लेकर जाएंगे कैमरा तो वो ब्लर नहीं दिखेगा, डिटेल्स में आप देख सकते हैं। इस मोड को ऑन करके कोई भी चीज़ को आप डिटेल्स में देख सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर एआई को भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, अगर ऑफ है तो एचडीआर को यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर है फ्लैश लाइट का आइकन, यहाँ पर इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर है दोस्तों फिल लाइट। फिल लाइट मतलब फोटो क्लिक करने से पहले ही ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। और वापस से हम इसी फ्लैश लाइट के आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर करेंगे अभी ऑन। ऑन करेंगे तो आप जब भी फोटो क्लिक करते हैं दोस्तों उसी वक्त ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। और इसके अलावा यहाँ पर हम करेंगे चलिए ऑटो करेंगे तो रात में फ़ोटो क्लिक करते वक्त ऑन हो जाएगा और यहाँ से ऑफ भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा आते हैं दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो मोड में। आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करना हो तो आना होगा इस वीडियो मोड में। आप यहाँ पर जूम कर सकते हैं, मैक्सिमम एट एक्स तक जूम कर सकते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त भी। और इसके अलावा आप यहाँ पर फिल्टर्स भी रख सकते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग करते वक्त भी। और चलिए यहाँ पर अच्छा लगे रख लेना जो। और इसके अलावा यहाँ पर आप ब्यूटी भी कर सकते हैं अपने फेस को, आप फेस को ब्यूटी करके वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर फ्लैश लाइट का फीचर है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो वीडियो रिकॉर्डिंग करने से पहले ही ये फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है, वापस से क्लिक करेंगे तो ऑफ हो जाता है। इस हम थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मिलता है दोस्तों ये तो यहाँ से आप क्वालिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं, सेवन ट्वेंटी पी और थाउजेंड एटी पी में आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों फ्रेम रेट, मतलब यहाँ से आप थर्टी एफ पी एस और सिक्सटी एफ पी एस जिसमें आप रिकॉर्डिंग करना चाहे कर लेना। चलिए इसके अलावा यहाँ पर नेक्स्ट आते हैं मोर में। मोर में आने के बाद आपको यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का एक अलग मोड मिलता है। यहाँ पर 50 मेगापिक्सल के लेंस से आप फोटोस ले सकते हैं, जूम वगैरह नहीं कर सकते। इसके अलावा यहाँ पर आएंगे दोस्तों इसी मोड में, यहाँ पर पैनो है दोस्तों। ये क्या है, अब मान लो बहुत ही बड़ा प्लेस है, आप पूरे प्लेस को एक ही फोटो में लेना चाहते हैं तो यहाँ पर पैनोरमा में आना, इस तरह से ऑन करके धीरे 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 इस तरह से पूरा प्लेस बता देना तो पूरा प्लेस एक ही फोटो में आ जाता है। इसके अलावा यहाँ पर आएंगे दोस्तों इसी मोड में, यहाँ पर आपको लाइव फोटो मिलता है, स्लो मोशन है दोस्तों, आप स्लो मोशन की वीडियो रिकॉर्डिंग करना तो यहाँ पर स्लो मो में आना होगा, यहाँ से आप टू एक्स तक जूम करके स्लो मो में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर प्रो आपको मिलता है। ये क्या है दोस्तों, डीएसएलआर कैमरा में सेटिंग्स होते हैं ना, उसी तरह आपको यहाँ पर इस मोड में सारे सेटिंग्स मिलते हैं। वो सेटिंग्स आप करके फोटोज़ ले सकते हैं। ईवी है, आईएसओ है, शटर स्पीड है, वाइट बैलेंस है, ऑटो फोकस, मैनुअल फोकस, ये सारी सेटिंग्स कर लेना। चलिए इसके अलावा यहाँ पर मोर में आने के बाद आपको ए आर स्टिकर वगैरह मिलते हैं। तो चलिए अभी यहाँ पर इसको छोड़कर आएंगे फोटो मोड में और इस थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले शूटर साउंड, मतलब इसको ऑन करेंगे तो आप जब भी फोटो क्लिक करते हैं तो उसका साउंड आता है। और यहाँ पर नेक्स्ट मिरर सेल्फी, इसको ऑफ कर लेना दोस्तों अगर मैं कहूँ तो, क्योंकि आप इस एंगल से सेल्फी लेंगे तो वो मिरर होकर इस एंगल से आपने फोटो लिया है ऐसे बता देगा, इसलिए मैं तो इसको ऑफ करना चाहता हूँ। अगर आप ऑन करना चाहे ऑन कर सकते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ पर वाटर मार्क, यहाँ से टाइम वाटर मार्क, इसको ऑन करेंगे तो आप इस फोन में जो भी फोटो क्लिक करते हैं तो किस डेट पर किस टाइम पर आपने फोटो क्लिक किया है वो फोटो के कॉर्नर में इस साइड में नीचे बता देगा। और यहाँ पर मॉडल वाटर मार्क, इसको ऑन करेंगे तो आपने किस फोन में फोटो क्लिक किया है वो आ, मतलब वो मॉडल बता देगा फोन का, शूट ऑन Vivo T1 इस तरह से बता देगा। तो चलिए इसके अलावा यहाँ पर कस्टम वाटर मार्क, इसको ऑन करके आप यहाँ पर ऐड कंटेंट पर क्लिक करके यहाँ पर जो भी नाम डालेंगे वो भी आपका नाम बता देगा फोटो के कॉर्नर में जो भी आप इससे फोटो क्लिक करते हैं। यहाँ पर बैक आने के बाद यहाँ पर शूटर, यहाँ से दोस्तों टच इसको ऑन करेंगे तो कैमरा ऐप ओपन करके कहीं भी टच करेंगे स्क्रीन पर फोटो क्लिक हो जाता है, आप वॉइस से भी कर सकते हैं। इसके अलावा आते हैं बैक, यहाँ पर है पोर्ट्रेट फ्रेमिंग, मतलब इसको ऑन करेंगे तो आप पोर्ट्रेट मोड में है तो भी हैशटैग की तरह लाइंस आपको दिखेंगे कैमरा ऐप ओपन करने के बाद में। इसके अलावा यहाँ पर है दोस्तों ए आई आई ऑटो फोकस, यहाँ से इसको ऑटो कर लेना। और यहाँ पर दोस्तों आई ऑटो फोकस एनिमेशन, मतलब आप यहाँ पर कोई भी एक एनिमेशन रख सकते हैं दोस्तों जो आपको अच्छा लगे। तो चलिए बैक आते हैं और यहाँ पर ये रहे Vivo T1 5G smartphone की कुछ कैमरा की सेटिंग्स। अगर आपने कुछ गड़बड़ कर दिया, फेल कर दिया सेटिंग, तो आपको क्या करना है, रिसेट पर क्लिक करके कंफर्म कर देना है। तो जैसे नया फ़ोन लेने के बाद में जैसी सेटिंग्स थी वापस से वैसी सेटिंग हो जाएगी। एक और बार वीडियो देखकर आप एक और बार सेटिंग्स कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों वीडियो, आपको कैसा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। और आप इसी स्मार्टफोन के top 60 plus tips and tricks hidden features वाला वीडियो देखना चाहते हैं तो उस वीडियो की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी। या अनबॉक्सिंग वाला वीडियो देखना चाहते हैं या चार्जिंग टेस्ट वाला वीडियो देखना चाहते हैं, सारे वीडियोस की लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे। और tips and tricks hidden features वाला वीडियो यहाँ पर दिख रहा होगा, क्लिक करके देख लीजिए।